हेलो गाइज, वेलकम टू माइए मेडी चाइनल और आज हम एक बहुत सा प्यारा टॉपिक को लेके आए हैं आपके लिए और वो टॉपिक है पाइपिंग माटेरियल कोड एंड स्पेसिफिकेशन इससे बहुत से सारे क्वेस्टन बनते हैं जो इंटर्वियू में इंटर्विवर द्वारा पूछा जाता है और अगर आप इंडस्ट्री में आते हो एज पाइपिंग सुपरवाइजर एज पाइपिंग इंजिनियर यह बहुत ही हेल्फूल है तो गाइज हम लोगे स्टार्ट करते हैं हमें पता है कि जो आज की इंडस्ट्री में जो मटेरियल्स यूज हो रहे हैं वह मेंली कार्बन स्टील होते हैं कार्बन स्टील में दो कार्बन दो पार्ट में इसको डिवाइड किया सकता है लो कार्ब स्यूज होते हैं बट यह जो है वो मोश्टली उजेवल माटेरियल से जो 90 परसेंट कवर करते हैं जॉब को तो आज हम इसी की बात करेंगे कि अगर आप एज एक इस पूल्स को फिटें फेबरिकेट कर रहे हैं और उसमें अगर आप पाइप कार्बन इस्टील का लगा रहे ह तो वह कैसे आप जाकर इस्टेड इस्टोरेज एरिया से आप कैसे उसको सेलेक्ट करोगे कि इस स्पेस्फिक पाइप के लिए यह फिलेंज लगेगा क्यूंकि उस पर लिखा तो नहीं रहता है जश्ट देर इस वह अन कोड कोड वहां एक कोड रहता है उस कोड से आप रि कल नहीं है या गलत है वोका हमें स्टार्ट करते हैं तो चलिएंज बात करते हैं हम पाइप की बात करते हैं तो पाइप में दोकाण स्टिल मटेरियल सह्मेंज ज्यादा दिखने को मिलता है एक ASTM A106 अब हम बात करते हैं ASTM क्या है तो ये एक Just Organization है जिसका नेम है American Society for Testing Material ओके तो A106ABC ये A, B, C नतिंग बट ग्रेड ये क्या है ये ग्रेड है और A, B, C जो है ये भी सो करता है कि the percentage of carbon अगर मैं लिख दू A106A तो ये जो material है इसमें carbon के percentage different होगा, B में कुछ और होगा और C में कुछ और होगा अगर हम ये pipe को suppose कि ये ASTM A106A या ASTM A106B pipe को हम fit up कर रहे हैं तो इसका जो हमारे पास component है इसका जो हमारे पास fitting से, वो fitting से road iron भी हो सकता है, force fitting और cast fitting भी हो सकता है ये depend करता है, as per design और as per IFC drawing okay IFC drawing का मतलब होता है, issued for construction okay, और ये design होके आता है, उसमें materials code, extender, सारे चीज़ दिया रहता है okay, तो हम बात करते हैं कि अगर इस specific material के लिए अगर हमें road iron की fitting से लेके आना है, तो हम कैसे लेके आएंगे, तो guys हम जब भी भी जाएंगे, तो अगर जिस materials पे, अगर जिस materials पे punch हुआ हो, HTM A 234 234, grade WP A और B, grade A हो या B हो, WP के साथ कभी B भी मिलेगा, कभी A भी मिलेगा तो ये आपको indicate करता है कि ये road iron fittings है कौनसा fittings है, 234 जो है, वह हमें mind में रखना है ये road iron fittings है, और किसका fittings है तो ये carbon steel का fittings है A 106 का fittings है बट अगर हमें force fitting लगाना है, और हम जा रहे हैं तो देख रहे हैं कि flange पे A 234 लिखा है, तो इसको ना हम लेकर कौनसा लेंगे A105 लेंगे A105 लेंगे अगर हमें casting material use करना है तो HTM A216 216 जो है वह क्या indicate करता है कि ये casting material है अब इतना तो हम easily याद कर सकते हैं, इतना easily हमें mind में रख सकते हैं कि 234 जो है, वह road iron है और A105 है, वह force fitting है और A216 है वह cast fitting है, अब हम थोड़ा से brief में बात कर लेते हैं कि road iron road iron में हम confuse रहते हैं तो एक ऐसा iron जिसका हम hot work और cold work very easily कर सकते हैं और ऐसा क्यों होता है, ये क्या होता है ये एक mixture होता है, वह pure iron और slag का, तो road iron बनता है, okay, it is the mixture of pure iron and slag, it is called road iron, okay अब हमने तो देख लिए carbon steel, अब carbon steel में भी low carbon steel होता है, और low carbon steel में carbon की जो percentage होती है, वह 0.05 से लेकर 0.03 percentage तक होती है, और इसका जो code है, वह htm 8333 grade 1 और grade 6 है my dear friend grade 1 और grade 6 ये दो ही grade है, जो दिखाता है कि LTS pipe है, what is the meaning of LTS, low temperature carbon steel, you can say, okay, low temperature carbon steel, okay, अगर grade 3 हुआ, या grade 8 हुआ तो ये nickel steel हो जाएगा तो सिर्फ हमें पता रहना चाहिए कि LTS में triple 3 के साथ grade रहता है, वह grade 1 और grade 6 रहता है, अगर इसके लिए हमें road iron को select करना है तो htm A420 होगा grade WPL6, ये देखिए WPL6, ये grade दिखाता है, 420 ये WPL6 दिखाता है, कि ये जो road iron components है, वो किसका है, low carbon steel का है अगर मैं यहाँ 8 लिख दूँ यहाँ 8 अगर रहेगा, तो वो क्या दिखाएगा, कि ये nickel steel का component है कि हम आगे देखते हैं कैसे अब अगर हमें force fitting में जाना है, force fitting हमें लेना है तो हम select करेंगे, HTM A350 LF1 ये F जो देखिए, क्या दिखाता है F जो है वो दिखाता है, कि it is a kind of force fitting, और L यहाँ indicate करता है, कि low carbon ओके, और one or two जो है ये grade है, इसके बारे में भी एक दिन हम वीडियो बनाएंगे, क्योंकि ये वीडियो बरा नहीं कर रहा है, ये one or two, जैसे ये grade A, B, C इसमें क्या percentage रहता है, इसमें composition of material क्या रहता है, उस सारे को हम लोग एक दिन वीडियो में cover करेंगे ओके गाईज, अब हमें casting fitting की बात करना है, तो 888TM 8352 LCB और-C ओके, ये जो है, ये भी grade so करता है, अब ये हो हमारा हो गया carbon steel, जो mainly 2 use होता है, एक होता है carbon steel, जिससे आप high carbon steel भी बोल सकते हो, जो A106 है, और LTS, जो A333 grade 1 और grade 6 है, ओके, अब हम ally steel की बात करते हैं, गाईज आपको पता होगा, आपने पढ़ा होगा कि ally steel क्या होता है, ये कुछ alloying material को mix कर देते हैं carbon steel में ही, जिससे हमें alloy steel मिल जाता है, ओके guys, जैसे alloy steel में आप ये भी बोल सकते हो, nickel mix करना रहता है, malleable mix करना रहता है, chromium mix किया जाता है, जैसे हमें properties desired है, उस हिसाब से हम क्या करते हैं, उसमें mix करते हैं alloyable material को, okay guys, तो A3335 sorry, A3335 335 grade P1 P1, P2, P5 P7, P9, P21 P11, ये कुछ भी P के related लिखा रहे किसी भी material के साथ, तो ये समझ जाए, ये कौन से steel है alloy steel, तो P जो indicate करता है, ये कौन से indicate करता है alloy steel को indicate करता है, P1 हो 2 हो, 5 हो, 7 हो, 9 हो doesn't matter, ये सिर्फ दिखाया कि जो composition है वो P1 में कुछ different होगा P2 में different होगा, P5 में different होगा guys, okay alloy steel को कौन से दिखाता है P1, यानि P grade दिखाता है, अगर 335 के साथ लगा है 335 के साथ लगा है और वही 333 grade 1 और grade 6 क्या दिखाता है कि ये low carbon steel है तो इसके साथ अगर आप road iron को select करना है तो HTM 234 देखिए, यहाँ भी 234 है लेकिन grade ABC रहेगा क्योंकि इसमें देखिए, pipe में भी grade ABC है लेकिन यहाँ grade तो P1, P2 है तो जैसे ये HTM A234 के साथ P1, WP1 WP5 WP7 WP9 अगर ऐसा कुछ भी आता है तो यह हम समझ जाएंगे कि यह जो है road iron है और किसका road iron है यह road iron जो है alloy का fitting से, alloy का component है ओके, तो road iron का हमने पहले यहाँ देखा कि A234 होता है अब 234 से ही हम यह भी catch कर ले रहे हैं यह भी determine कर ले रहे हैं कि A234 के साथ जैसे ही grade W के साथ P1 A नहीं P1 लगा हो तो alloy steel हो जाएगा P के साथ ABC लगा हो तो carbon steel हो जाएगा तो guys इससे हम लोग easily पकड़ ले रहे हैं अब चलिए force fitting में force fitting में देखिए इसके A105 का न इसको आपको ATM A182 F1 F2 F5 इससे याद रखना है इससे आपको catch करना है कि यह जो है forging fitting है और वो किसका है Okay यह F जो है वो क्या दिखाता है यह F जो है वो forged के बारे में बताता है अब हम चलते हैं इसी के casting fitting के बारे में तो Ahtm A217 WC1 C6 C9 यह सारे जो indicate करते हैं यह बताते हैं कि जिस भी flange पे तो इसका मतलब कि यह जो materials है वो cast fitting है और यह जो usable है वो alloy steel में usable है यह high carbon steel low carbon steel में यह वाला component ले जागर fit अप नहीं कर सकते हैं Assemble नहीं कर सकते हैं fabricate नहीं कर सकते हैं यह 217 जो material है जिस पर भी लिखा रहेगा यह जब भी किसी के साथ fit होगा यानि कि यह alloy steel होगा अब हम आते हैं stainless steel industry में stainless steel भी बहुत यूज होता stainless steel actually में यह corrosion resist करता है stainless steel stainless steel जो होता है यह three type basically होता है हमें आज वहां नहीं जाना है हमें code के बारे में जाना है तो stainless steel जो होता है अगर Ahtm A312 304 TP 304 TP 304 TP 304 TP 308 एसा लिखा रहे तो हम समझ जाएंगे कि यह pipe stainless steel का pipe है यह 304 304L यह जो है L लिखा है यानि कि low carbon होगा अब यह जो pipe से इस pipe के लिए अगर हमें wrote iron stainless steel का fitting को select करके लेके आना है तो हम वह Ahtm A403 WP 304 यानि इसके जितने भी component होंगे उसमें CA 15 otherwise 304 लागे होंगे अब चलिए मैं एक elbow को ले रहा हूँ अगर elbow में Ahtm 182 F1 सिर्फ लिखा है तब तो आप इसको कहिए लेकिन सपोज कि ये F6 लिखा है और 304 साथ में लिखा है तो 304 जो किस चीज के इंडिकेट करता है तो ये इंडिकेट करता है stainless steel का तो ये जो fittings होगा ये जो flanges होगा ये जो elbow होगा वो stainless steel का elbow और flanges होगा जब हम आते हैं इसका भी casting fitting में तो जो cast fitting होता है stainless steel 351 भी होता है ये भी हमें जानके रखना है अब आते हैं हम nickel steel में देखिए जो same LTS है न 8333 यहां भी nickel steel में देखिए 8333 ओके बट grade यहां 1 यह grade 6 दिखाएगा कि यह low carbon steel है और यह grade 3 और grade 8 यह दो grade दिखाएगा यह हमारा क्या है stainless steel है जब इसका component raw iron में A420 था तो इसका भी क्या होगा 420 होगा बट इन दोनों को different कौन करता है grade यह grade ही तो different किया है तो यहां 6 है अगर यहां grade 8 हो गया तो क्या हो गया यह nickel steel का क्या हो गया raw iron fittings हो गया और अगर यह grade 6 है तो यह क्या हो गया क्या हो गया यह raw iron fittings हो गया बट किसका हुआ low carbon steel का अब आज यह forge में आज यह तो यह देखिए 350 था 1 और 2 क्या दिखा रहा था grade दिखा रहा था ओके अब यहां भी जो होगा nickel में 350 होगा बट यह देखिए 3 जो grade है किसका है तो nickel का है तो यह यह जो component है यह किसमें आएगा force fitting में क्योंकि यहाँ F लगा हुआ है ओके 522 भी जो होता है वो force fitting होता है nickel steel का अब इसमें आ जाईए अब यह देखिए nickel steel का A A352 LC3 यह जो 3 है यह दिखाता है कि nickel steel का component है casting iron में और यह देखिए 352 जो है same यहाँ BC यह लिखा है यह carbon steel का component है ओके तो guys यह हमारा था अभी हम कोई demo देखते हैं एक isometer के जो industry में यूज होता है उसमें देखते हैं कि material दिया रहता है हम कैसे determine कर पाएंगे कैसे catch catch कर पाएंगे कि यह forging है casting है यह road iron है तो guys हम लेते हैं guys see this is an isometric drying यह start drop का drying है अब इसमें कोई भी आप यह देखिए तो यह क्या लिखा है दिख रहा है आप लोगों को यह five है और यह five किदर आ रहा है तो यह elbow के पास आ रहा है और यह elbow है इदर कुछ और दिख रहा है आपको यह three inch दिख रहा है अब चलिए अब यह elbow जो है हमें कैसे पता चलेगा कि यह जो elbow है यह force fitting है या road है या casting है कैसे हम पता करेंगे सबसे पहले हम bill of material में five number पे जाएंगे तो देखिए five पे जाए five पे इदर जाए bill of material five पे जो गया है five पे क्या दे रहा है five पे five पे five पे गया देखिए three inch का यह भी जो line three inch का था ओके यह क्या है elbow है ओके लेकिन यह क्या है htm a two three four two three four तो दो में होता है किस में किस में होता है एक तो carbon steel का होता है अब carbon steel में grade बता देगा कि यह आपका carbon steel है यह क्या है तो यह देखिए grade क्या है WPB B, B is integrating it is a carbon steel but WP1, WP5 अगर यह रहता तो आपको LOI steel होता तो 234 जो होता है वो दोनों का होता है लेकिन देखिए grade आपको बता दिया कि यह जो है वो carbon steel का elbow है तो guys आपको समझ में आया I hope आप समझ रहे हैं सारे चीजों को ऐसे ही आप देखेंगे कि कौन सा material कहां यूज हो रहा है अब मैं एक और चीज आपको दिखाना चाहरा हूँ कोई और सा देख लेते हैं यह देखिए 3 इंच का जो यह pipe है जिसमें elbow लगा है इथिरिंज का pipe में देखिए इसका क्या दे रहा है pipe दे रहा है E106B यानि कि यह carbon steel pipe है और 333, grade 1 और grade 6 रहता तो तब आप बोलते हैं कि यह carbon steel pipe तो है बट low temperature carbon steel pipe है लेकिन यह अब यहाँ E106 है और यह indicate कर रहा है कि यह carbon steel pipe है वोके मैं आगे बताएगा आपको जो pipe भी होता है उसका 3 type को divide कर सकते है उसके end कहीं तो webel रहता है कहीं flat रहता है और कहीं screw रहता है तो यह हम आगे चलके देखेंगे और यह schedule और आगे देखेंगे तो अभी हमें यह पता चल गया कि हमें कैसे determine करना है कि यह कौन सा components है किस materials का यह fittings है यह forcing है और casting है तो guys मैं उमीद करता हूँ कि आप लोगों को समझ में आया होगा ओके thank you so much for watching this video thank you